नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कौन से सपने बताने नहीं चाहिए। अगर बता दिया तो आ जाएगा बड़ा संकट। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। हमारा दिमाग हर समय एक्टिव रहता है, यहाँ तक कि जब हम सो रहे होते हैं तब भी हमारे दिमाग का एक भाग जिसे हम सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं एक्टिव रहता है। इसीलिए हमें बहुत कुछ अनुभव होता है, अलग-अलग तरह के सपने आदि आते हैं। कई बार लोग सोते हुए बार-बार जागते हैं। ये असल में जागते नहीं हैं, बल्कि सपने में देख रहे होते हैं कि ये जाग गए। लोगों का मानना है कि ये आध्यात्म की तरफ ध्यान न देने का संकेत होता है। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो अपने सपनों को दूसरों के साथ शेयर करना पसंद करते हैं। नींद में देखे गए कुछ सपने ऐसे भी होते हैं जिन्हें भूल कर भी दूसरों से शेयर नहीं करना चाहिए, वरना इसका बुरा अंजाम भी भुगतना पड़ सकता है। सोते समय हम सब सपने देखते हैं और इनमें से कुछ सपने अच्छे होते हैं तो कुछ काफी डरावने होते हैं। ऐसे में कुछ लोग इन सपनों को अपने परिजनों के साथ शेयर कर देते हैं। हालांकि कुछ सपने ऐसे भी होते हैं जिन्हें दूसरों के साथ शेयर करने से खुद का ही नुकसान होता है। ज्योतिषाचार्य जगदीश शर्मा आज बताएंगे कि ऐसे कौन से सपने हैं जो आपको किसी को नहीं बताना चाहिए। नंबर एक, अगर आपको सपने में कभी भगवान दिखते हैं या फिर वे आपको आशीर्वाद देते हुए दिखे तो ये इस बात का संकेत होता है कि भगवान आपकी आत्मा को पवित्र समझते हैं, इसीलिए वे आपको सपने में आशीर्वाद देने के लिए आए हैं। इसके अलावा ये इस बात का संकेत है कि ईश्वर आपकी आत्मा में हमेशा निवास करेंगे। इस तरह के सपने को कभी भी किसी से शेयर न करें। नंबर दो, अगर आपको सपने में कभी भी ये दिखाई पड़े कि आपके माता-पिता आपको पानी पिला रहे हैं तो ये इस बात का संकेत है कि भविष्य में आपकी खूब तरक्की होने वाली है। ऐसे में ये सपना भी किसी के साथ शेयर न करें। नंबर तीन, बता दें कि यदि आपको सपने में बार-बार भगवान दिख रहे हैं और आप ये सपना किसी के साथ शेयर कर रहे हैं तो इस सपने से आपको मिलने वाला फल बेकार हो सकता है, इसलिए गलती से भी ये सपना किसी के साथ शेयर न करें। नंबर चार, अगर आपको सपने में भगवान दिखाई दे तो ये इस बात का संकेत है कि जल्दी ही आपको कोई अच्छी खबर मिलने वाली है। ऐसे में यदि आप इस सपने को किसी के साथ शेयर करते हैं तो आपका बनता हुआ काम भी बिगड़ सकता है, इसलिए भूल कर भी ये सपना किसी के साथ शेयर न करें। नंबर पाँच, सपने में यदि कोई व्यक्ति जीवित होते हुए भी आत्मा में परमात्मा के दर्शन कर लेता है तो इसका मतलब ये है कि वो व्यक्ति सच्चे मन से परमात्मा से जुड़ा हुआ है। ऐसे में आपको ये सपना भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।